Hello friends, welcome to Taste All Recipes. आज मैं लेकर आई हूँ सोया चाप की रेसिपी। जब आप इसे एक बार बनाकर खाएंगे आपको बहुत ही पसंद आएगी। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे तेल, हम करेंगे चाप को फ्राई। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम चाप ली है, इसको मैंने टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद इसे कर लेंगे फ्राई। चाप को हमें इतना फ्राई करना है कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए, पूरी तरह से नहीं पकाना है, यानी कि क्रिस्पी करने तक नहीं पकाना है। सिर्फ इतना पकाना है कि ये थोड़ी सॉफ्ट ही रहे लेकिन कलर चेंज हो जाए। तो इसको हम थोड़ी देर में पलट लेंगे। दो मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पर पकते हुए। इसको हम थोड़ा सा चला लेंगे जिससे कि ये सारी तरफ से अच्छी तरह से पक जाए। आप देख सकते हैं इसका कलर जो है वो चेंज होने लगा है। इसी तरह से हमें सारी तरफ से इसका कलर करना है। तो इसी तरह से बीच-बीच में इसे पलट-पलट कर चलाते रहें। और गैस का फ्लेम जो है आपको वो मीडियम ही रखना है, बहुत ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है कि जल्दी पकाने के लिए हाई फ्लेम कर दें। हाई फ्लेम करेंगे तो ये बहुत जल्दी जल जाएंगी और इसकी सब्जी का टेस्ट बेकार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है इसमें। बस अब इसे निकाल लेंगे बाहर, क्योंकि हमें सिर्फ इतना ही पकाना है। तो मैंने सभी चाप को बाहर निकाल लिया है। अब इसमें तेल ज़्यादा है, इसी तेल में ही हम बनाएंगे सब्जी की ग्रेवी। दो तीन कड़छी तेल मैं बाहर निकाल दूंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल है ग्रेवी बनाने के लिए, और इसी कढ़ाई में ही हम इसी तेल में ग्रेवी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल को कर लिया है कम, इतना तेल काफ़ी है ग्रेवी बनाने के लिए। अब मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं जिसमें जीरा, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च और तेज़पत्ता है। इन सभी खड़े मसालों को हम तेल में डाल देंगे। उसके बाद इन्हें 10 से 15 सेकंड तक पका लेंगे क्योंकि इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब लेंगे हम प्याज। आप चाहें तो प्याज को पीस कर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने प्याज को बारीक टुकड़ों में काट कर डाला है। 250 ग्राम चाप के लिए मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज का यूज़ करा है। आप जितनी चाप बनाएं उसके हिसाब से क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं सभी चीज़ों की। तो यहाँ पर हम प्याज को थोड़ा सा पका लेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए। अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच लिया है। अब सभी चीज़ों को थोड़ी देर तक पका लेंगे, लगभग एक से दो मिनट तक। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा है। आप देख सकते हैं प्याज का कलर जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब इसमें डाल देंगे कुछ मसाले, जैसे कि मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, कलर के लिए डाल देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। मैंने डेढ़ चम्मच नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल लें। सभी मसालों को हम प्याज और सभी चीज़ों के साथ अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स। सभी चीज़ों को हम एक से दो मिनट तक और पका लेंगे। आप चाहें तो मसालों को पहले से भिगो कर रख सकते हैं, उसके बाद इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने मसालों को भिगो कर नहीं डाला है, मैंने डायरेक्ट ही डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर। मैंने दो टमाटर को मिक्सर में पीस लिया है, उसके बाद डाला है। आप चाहें तो टमाटरों को घिसकर या फिर काट कर भी डाल सकते हैं बारीक टुकड़ों में, जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे आप डाल सकते हैं।
जिस कटोरी में मैंने टमाटर पीस के रखे थे उसी में मैं थोड़ा सा एक से दो चम्मच पानी लेकर डाल दूंगी इसमें, जिससे कि मसाले जल्दी से जलेंगे नहीं। अब मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच दही। ये घर का जमाया हुआ दही है, खट्टा नहीं है। ये दो चम्मच है। आप चाहें तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डालेंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। जब आप दही डालें तो कोशिश करें कि दही खट्टा ना हो। अगर आप खट्टा दही डालेंगे तो सब्जी खट्टी हो जाएगी। आप दही की जगह पर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। सब्जी में जब दही डालें तो गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो कर दें या फिर आप बंद भी कर सकते हैं, वरना दही फट सकता है। अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब इसको ढक देंगे। सभी चीज़ों को ढककर मीडियम फ्लेम पर एक मिनट तक पकाना है। अगर आप ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो मसाला नीचे से जल जाएगा। एक मिनट के बाद ढक्कन हटाएं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। मैंने चार से पाँच काजू को पीसकर उनका पेस्ट बना लिया है। ये लगभग एक चम्मच जितना होगा। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। अब अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को कर देंगे मिक्स। अच्छी तरह से मिक्स कर देने के बाद इसे फिर से ढककर हम दो मिनट तक पकाएंगे। इस बार गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और लो फ्लेम पर दो मिनट तक पकाएं। जब दो मिनट हो जाए उसके बाद ढक्कन हटाकर चेक करें। हमने इसमें अलग से कोई भी मसाला नहीं डाला है। जिन मसालों का हम रेगुलर यूज़ करते हैं, नॉर्मल मसाले, हमने वही डाले हैं। अब जो हमने चाप को फ्राई करके रखा था इस टाइम पर डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने जो भी चाप फ्राई करके रखी थी वो इसमें डाल दी है। चाप को सभी मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, जिससे कि मसाले जो हैं हमारी चाप पर अच्छी तरह से कोट हो जाएं। हमारे मसाले अच्छी तरह से कोट हो चुके हैं चाप पर। अब आपको इस टाइम पर जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी आप डाल लें। मैं इसमें एक गिलास के जितना पानी डाल रही हूँ। एक बात का ध्यान रखें कि आप पानी इसमें ठंडा ना डालें, उसको हल्का सा गुनगुना कर लें, उसके बाद डालें। मैंने पानी को हल्का सा गुनगुना कर लिया था, उसके बाद डाला है। सब्जी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। उसके बाद इसे ढककर पाँच मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएं। पाँच मिनट हो चुके हैं। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और आप देख सकते हैं कि सब्जी में साइड में ऑयल रिलीज़ हो गया है। इसका मतलब है कि हमारे मसाले अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर। मैंने दो हरी मिर्च को बीच में से लंबा लंबा काट लिया है, वो डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, उसको भी मैंने बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया बहुत ही अच्छा लगता है सब्जी में, आप इसको ज़रूर डालें। अगर नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। सभी चीज़ों को कर देंगे मिक्स और इसे ढककर हम एक से दो मिनट तक और पका लेंगे लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर मैं इसे ढक दूँगी। दो मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। और ये देखिए हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच घी। इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे जिससे कि घी सारी सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब गैस को कर देंगे बंद और हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मैं खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड भी हो रही हूँ।
सब्जी को आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि कितनी ज़्यादा टेस्टी होगी ये सब्जी। मैंने इसे सर्व कर दिया है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप भी इस तरह से एक बार चाप को बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही मज़ा आएगा। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।